दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को LRF के बारे में स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। इसके साथ दोस्तों LRF में क्या क्या इंटरलॉकिंग रहता है इसके बारे में भी बताऊंगा। जब आप कोई भी इलेक्ट्रिकल का इंटरव्यू दीजिएगा तो देखिएगा आपसे पूछेगा कि LRF का फुल फॉर्म क्या होता है। तो L मतलब होता है ladle, R मतलब होता है refining, F मतलब होता है furnace, मतलब ladle refining furnace. अभी के डेट में दोस्तों इंडक्शन furnace या इलेक्ट्रिक ARC furnace दोनों जगह में ही LRF का बहुत ज़्यादा यूज हो रहा है। और जब आप LRF का नॉलेज बनाइएगा तो पहले हम लोगों को क्या जानना जरूरी है कि पहले कौन कौन सा इंटरलॉक दिया हुआ रहता है और किस तरह से काम करता है। तो जब आप LRF पे ड्यूटी कीजिएगा तो देखिएगा तीन गो इलेक्ट्रोड आपका लगा हुआ रहता है और तीनों इलेक्ट्रोड में आपका लिमिट स्विच लगा हुआ रहता है। ज़्यादातर कोई भी कंपनी में जब आप काम कीजिएगा तो देखिएगा लिमिट स्विच का ही ज़्यादा फॉल्ट आता रहता है। किस टाइप का फॉल्ट आता है कि ये जो आपका तीन गो इलेक्ट्रोड लगा हुआ है, आपके लिए एक लिमिट स्विच लगा हुआ रहता है, एक लोअर के लिए भी लिमिट स्विच लगा हुआ रहता है और तीन गो जो इलेक्ट्रोड लगा हुआ रहता है तीनों इलेक्ट्रोड में ही आपका लगा हुआ रहता है। और इस जगह में जो आपका कंट्रोल पैनल रहता है इसमें टोटली आपका एक्जुलरी कॉन्टैक्ट लगा हुआ रहता है। जिस हिसाब से मैं डायग्राम बना के आप लोगों को समझा रहा हूँ, जब आप LRF पे काम कीजिएगा तो सेम टू सेम आपको मिल जाएगा। और जितना सारा फ्रेंड LRF पे ड्यूटी कर रहे हैं तो देखिएगा जिस तरह से मैं समझा रहा हूँ सेम टू सेम आपका मैच हो जाएगा। तो अभी ज़रूरी है कि जितना सारा हमारा लिमिट स्विच है इसका कितना वोल्ट का कंट्रोलिंग सप्लाई रहता है। तो इसमें आपका 110 वोल्ट का कंट्रोलिंग सप्लाई रहता है जो आपका AC का कंट्रोलिंग रहता है, क्योंकि LRF पे आपका AC supply भी होता है, DC supply भी होता है। देखिएगा कि LRF पे जितना सारा आपका सोलेनॉइड वाल्व रहता है इसमें ज़्यादातर आपका 24 वोल्ट का कंट्रोल सप्लाई सही इंटरलॉक बना हुआ रहता है। और जो हाइड्रोलिक रेगुलेशन पैनल है इस पर भी आपको नेगेटिव 15 वोल्ट, पॉजिटिव 15 वोल्ट और पावर एम्पलीफायर कार्ड भी आपका लगा हुआ रहता है, जो मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। अभी जो आपका तीन गो इलेक्ट्रोड लगा हुआ रहता है इसके साथ आपका VCB का इंटरलॉक भी दिया हुआ रहता है। यही है हम लोगों का मेन इम्पोर्टेंट। जब आपका इलेक्ट्रोड ऊपर तरफ रहेगा, मतलब रेस साइड में रहेगा, मतलब तीनों इलेक्ट्रोड आपका ऊपर तरफ रहेगा, तो जो आपका लिमिट स्विच लगा हुआ है ये आपका तीनों जो लिमिट स्विच है, जब आपका A11, A12, A13 ये तीनों कॉन्टैक्टर ऑन होगा तभी क्या होगा, आपका रेस के लिए एक इंडिकेशन लैम्प भी लगा हुआ रहता है और आप आराम से देख सकते हैं कि हमारा लिमिट स्विच काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। कभी कभी क्या होता है, लिमिट स्विच आपका ख़राब हो जाता है, तो पहले आपको क्या देखना है कि रेस के लिए जो हमारा इंडिकेशन लैम्प लगा हुआ है ये हमारा काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। अभी बात आ जाता है कि VCP का इंटरलॉक किस तरह से आपका दिया हुआ रहता है। तो जब आप VCP को ऑन कीजिएगा, अगर कोई इंटरलॉक आपका ठीक प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर रहा है तो जैसे ही आप VCP को ऑन करिएगा तो तुरंत देखिएगा आपका बंद हो जाएगा, किसी भी हाल में आपका VCP on नहीं होगा। और LRF पे आपका VCP बहुत ज़्यादा बंद चालू भी होता है। और इससे पहले मैं आप लोगों को बताया हूँ इलेक्ट्रिक ARC furnace पे भी VCP बहुत ज़्यादा बंद चालू करना पड़ता है। तो जब आप इंडक्शन furnace से हो या इलेक्ट्रिक ARC furnace से, जो ladle रहता है तो ladle में हम लोगों को लिक्विड मेटल को टैप करके पहले लाना पड़ता है किसमें, LRF पे, जिस हिसाब से मैं बनाया हूँ। तो ये हमारा ladle हो गया और ladle के ऊपर से आपका तीनों इलेक्ट्रोड आता है। देखिएगा जैसे ही आपका ladle आया, ladle को आपको पहले पोजीशन में करना पड़ेगा। इसके बारे में भी बताऊंगा। जो आपका रूप का इंटरलॉक दिया हुआ रहता है इसके लिए भी दो गो लिमिट लगा हुआ रहता है, एक आपका राइस के लिए, एक आपका लोअर के लिए। अगर मान लीजिए कि आप किया हुआ है जो आपका LRF पे डेल्टा रहता है, तो डेल्टा अगर आप तरफ किया हुआ है उसी में अगर आप VCP को ऑन करने जाइएगा तो किसी भी हाल में आपका ऑन नहीं होगा। और एक आपका होता है ladle टॉली, ladle टॉली भी आपको तीनों इलेक्ट्रोड ठीक एकदम डेल्टा के बीचों बीच आएगा, पोजीशन में होना चाहिए। जब तक आपका पोजीशन में नहीं आएगा और VCP को बार बार ऑन करने जाइएगा तो किसी भी हाल में आपका VCP on नहीं होगा। और इसका भी इंटरलॉक आपका लिमिट स्विच से ही दिया हुआ रहता है। देखिएगा जब मैं ऑनलाइन क्लास में आया था इसके बारे में मैं आप लोगों को समझाया था। जितना सारा फ्रेंड मेरा ऑनलाइन क्लास अटेंड किए हैं उतना सारा फ्रेंड को उतना कुछ दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि ऑलरेडी मैं बोर्ड में बना के समझा रहा था। ठीक है, अगर क्लास को अटेंड किए हैं तब तो आपको कुछ भी दिक्कत नहीं है, और अगर अटेंड नहीं किए हैं तो जल्दी आपको समझने में दिक्कत होगा कि आखिर मैं बोलना क्या चाह रहा हूँ। क्योंकि दोस्तों मैं भी काम करता हूँ, हमको भी मालूम है कि कहाँ कहाँ पे क्या दिक्कत होता है और किस तरह से हमको समझाना है। इसीलिए मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप समझाता हूँ कि कभी भी कुछ भी दिक्कत ना हो। तो जब आपका VCB on हो गया, ऑन होने के बाद इलेक्ट्रोड को आप नीचे तरफ ले रहे हैं, मतलब जो आपका ladle पोजीशन है, ladle पोजीशन में धीरे धीरे डाउन कर रहे हैं। अभी डाउन करते करते क्या होता है, ये जो आपका इलेक्ट्रोड है तीनों लगा हुआ है, ठीक है, इसमें क्या होता है, arcing होते होते थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा करके कम होते हुए आता है। तो उस टाइम ये जो आपका आरम है, ये तीनों आरम है, यहाँ से धीरे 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 आएगा। आने के बाद ये जो लोअर वाला लिमिट स्विच है, इसमें क्या होगा, जब आपका एक क्लिप इस जगह में आपका लगा हुआ रहता है, पहले फास्ट वाला थोड़ा सा टच होगा, उस टाइम आपका क्या होगा, जो लोअर के लिए आपका इंडिकेशन लैम्प लगा हुआ है, पहले लैम्प जलेगा, आपको इंडिकेट करेगा कि इलेक्ट्रोड थोड़ा सा छोटा हो गया है, अभी बड़ा करना है। अगर उसी में अगर आप चलाइएगा तो जब आपका ये लोअर वाला लिमिट पूरी तरह से कट जाएगा, तुरंत आपका क्या होगा, VCP बंद हो जाएगा। ये भी एक सेफ्टी पॉइंट दिया हुआ रहता है कि बहुत ज़्यादा अगर आप डाउन कर दीजिएगा तो ये जो लोअर लिमिट पहले ही कट जाएगा, VCB बंद हो जाएगा और arcing किसी भी हाल में होगा नहीं। अभी LRF पे जब आप काम कीजिएगा, ये जो तीनों इलेक्ट्रोड है, मैं आप लोगों को क्या बताया था कि इसमें आपका जो टैप चेंजर रहता है, तो टैप चेंजर हम लोगों को प्राइमरी साइड में रहता है, क्योंकि LRF पे जो आपका ट्रांसफार्मर रहता है, ज़्यादातर देखिएगा, मैं जहाँ पे काम किया हूँ, एक 20 टन का furnace में आपका 2.5 MVA का ट्रांसफार्मर रहता है, ठीक है, और इसका प्राइमरी साइड में ही आपका टैप चेंजर दिया हुआ रहता है। तो ये जो इलेक्ट्रोड में आप लिक्विड मेटल के ऊपर arcing करके जब आपको टेम्परेचर बढ़ाना होगा, तभी हम लोग क्या करते हैं, टैप को बढ़ाते हैं। और जो LRF पर आप ड्यूटी कर रहे हैं, ज़्यादातर देखिएगा कि 6 नंबर टैप में चल रहा है और बहुत जल्दी आपको टेम्परेचर बढ़ाना है, उस टाइम हम लोग 7 नंबर 8 नंबर टैप में करते हैं। और जब आप टैप बढ़ाइएगा, हमेशा देखिएगा जो इलेक्ट्रोड का arcing है, arcing आपका बंद रहता है, फिर टैप आप 7 नंबर में आ जाएगा, फिर आपका ऑटोमेटिक arcing चालू हो जाता है। अभी इलेक्ट्रोड के ऊपर क्या है कि हम लोगों को सबको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है, किस लिए कि कोई भी कारण से हमारा इलेक्ट्रोड टूट ना जाए, क्योंकि इलेक्ट्रोड काफ़ी महंगा आता है, इसीलिए। अभी इलेक्ट्रोड आपका नीचे नीचे आ रहा है, पूरा एकदम आप डाउन कर दिए हैं, और ladle में क्या होगा, मान लीजिए कि ये नीचे तरफ कोई कारण से टच होने का चांस रहता है, इसीलिए आपको क्या करना पड़ता है कि इलेक्ट्रोड को आपको सेटिंग करना पड़ता है कि कितना दूर तक हमारा जाएगा। अभी ये हमारा ladle है, आप इतना दूर तक एक मतलब अंदाज करके लेना पड़ता है, जो मैं आप लोगों को प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ, इसी के बारे में बता रहा हूँ। अभी आप इलेक्ट्रोड को नीचे तरफ लेके आ रहे हैं, लेके आने के बाद आपको टेम्परेचर बढ़ाना है। जैसे ही मेटल में टच होगा, arcing होगा, टैप बढ़ाइएगा तो धीरे धीरे आपका टेम्परेचर भी बढ़ता है। लेकिन LRF में क्या होता है, आपको टेम्परेचर बढ़ाने में काफ़ी टाइम लग जाता है, लेकिन जब आप इंडक्शन furnace में टेम्परेचर बढ़ाइएगा उस जगह में क्या होता है, पावर आपका बहुत ज़्यादा रहता है। और इससे पहले मैं आप लोगों को बताया हूँ, जो इलेक्ट्रिक ARC furnace के बारे में समझाया था, उस वीडियो को देखे नहीं है तो देख लीजिएगा, तो और आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। अभी क्या होता है, जब आपका इलेक्ट्रोड तो कंटिन्यू आपका arcing होता रहता है, up down up down up down, अगर कोई कारण से मान लीजिए थोड़ा सा नीचे तरफ आया और ठीक से arcing नहीं हो पा रहा है, इसी को हम लोग क्या करते हैं कि ऑटो में दे के रखते हैं। और ऑटो में दे के रखने के लिए MCS बोल के एक सेलेक्टर स्विच रहता है, जिसको हम लोग बोलते हैं मास्टर कंट्रोल स्विच। और तीनों इलेक्ट्रोड के लिए तीन गो और सेलेक्टर स्विच रहता है, जिसको हम लोग बोलते हैं PCS switch, phase control switch. तो ये जितना सारा पॉइंट दोस्तों मैं आप लोगों को इस वीडियो में बता रहा हूँ, अगर एक एक पॉइंट के बारे में जानिएगा, जब मैं नेक्स्ट कंट्रोल वाला वीडियो बनाऊंगा तब आपको कुछ भी डाउट नहीं रहेगा, हर चीज़ आपको समझ में आएगा, क्योंकि मैं स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को बताता हूँ। तो दोस्तों आज के वीडियो के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नमस्कार, जय हिंद।